अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनाएंगे मिनटों में बनने वाला क्रिस्पी पोहे कटलेट। माशाल्लाह खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है। आप एक बार इसे बनाओगे ना तो इसे बार बार बनाओगे, क्योंकि इसका जो टेस्ट है ना माशाल्लाह बहुत ही बढ़िया आता है और बहुत ही क्रिस्पी लगते हैं ये, और ये मिनटों में बन जाते हैं। चलिए फिर बिस्मिल्लाह करके स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। सबसे पहले देखिए मैंने पोहे को मैंने अच्छे से धो के इसका पूरा पानी निकाल ली हूँ छन्नी की मदद से। बिल्कुल भी हमें इसमें पानी नहीं रखना है। अभी हम इसे हाथ की मदद से इसे इस तरह से मैश करके ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे अच्छे से मैश करके ले लेंगे। अगर आप चाहें तो इसे मिक्सर के जार में आप इसे पीस के भी ले सकते हैं, पर हाथ की मदद से ये आसानी से हो जाते हैं, इसलिए मैं हाथ से ही इसे मैश करके ले लेती हूँ। ये देखिए कितने आसानी से हो जाते हैं। ये देखिए इस तरह से हम इसे, ये देखिए अभी ये अच्छे से मैश हो चुके हैं। अभी हम इसमें दो आलू का इस्तेमाल करेंगे। मैंने दो उबले हुए आलू इसमें डाल दी हूँ। इसे भी मैंने अच्छे से मैश करके ले ली हूँ आलू को। अभी ये भी हम इसमें ऐड करके दोनों को मिक्स करके ले लेंगे अच्छे से। अभी हम इसे अच्छे से मिला के ले लेंगे। माशाल्लाह देखिए ये अच्छे से मिल चुके हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे एक बड़ी साइज़ की प्याज बारीक चॉप करके, ये वाली डाल देंगे। अभी मैं इसमें डाल दूंगी हरी मिर्च। मैंने तीन से चार हरी मिर्च का इस्तेमाल करी हूँ। आप तीखे के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी मैंने छोटा सा टुकड़ा डाल दी हूँ अदरक का, इसे भी मैंने बारीक चॉप करके डाल दी हूँ। एक ऑरेंज गाजर का मैंने इस्तेमाल करी हूँ, इसे मैंने घिसने की मदद से इसमें डाल दी हूँ। आधा शिमला मिर्च का इस्तेमाल करी हूँ, इसे भी बारीक चॉप करके डाल देना है हमें। एक चम्मच डाल देंगे हम लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम डाल देंगे ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच डाल देंगे हम चाट मसाला पाउडर, नमक डाल देंगे। नमक जो है आप आपके टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। अभी मैंने दो बड़े चम्मच डाल दी हूँ चावल का आटा, ये आप इसमें डालिएगा ज़रूर, इससे ज़रा ये माशाल्लाह बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और टेस्ट माशाल्लाह और भी बढ़िया आता है। अभी हम इसमें डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया। अभी ये जो हमने मसाले ये सब डाले हैं सब ये हम इसे अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। ये देखिए ये माशाल्लाह अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अभी हम इसे टिक्के का शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। आपको जिस साइज़ में जिस के हिसाब से आपको देना है उस हिसाब से आप इसे दे सकते हैं। मैंने इस इतने साइज़ के मैंने इसे बना ली थी। ये देखिए कितने आसानी से बन जाते हैं। देखिए ये देखिए इस साइज़ के हम एक एक करके इसी साइज़ से हम सब बना के ले लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह देखिए हमने सब बना लिए हैं इसी तरह से। अभी हम इसके आगे की प्रोसेस कर लेंगे पूरी। अभी भी देखिए मैंने कॉर्नफ्लोर का आटा ले ली हूँ, इसमें मैंने पानी डाल के इसका घोल बना के ले ली हूँ। ये एक साइड मैंने ले ली हूँ। ब्रेड क्रम्स मैंने बना के ले ली हूँ, ये मैंने घर में ही बना ली हूँ। इसे मैंने तवे पे थोड़ा सा फ्राई करके ले ली थी ताकि ये थोड़े और भी क्रिस्पी बन जाए। अभी हमने जो कटलेट बनाए थे, हमने जो अभी कॉर्नफ्लोर का घोल बनाया है उसमें हम इसे डिप कर लेंगे। फिर इसके बाद में हम इसे ब्रेड क्रम्स में डाल देंगे। ये देखिए अभी हम इसे ब्रेड क्रम्स अच्छे से लगा के ले लेंगे इस तरह से।
माशाल्लाह बहुत ही आसानी से और बहुत ही झटपट से भी बन जाते हैं और खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। देखिए कितने आसानी से बन गए हैं, आपको मिनटों में बन जाएंगे ये। ये देखिए इसी तरह से अभी हम सब लगा लेंगे, फिर हम इसे पैन में तेल में फ्राई करके ले लेंगे। अभी देखिए मैंने पैन ले ली हूँ, पैन में डाल देंगे हम तेल। तेल में डाल देंगे हम एक एक करके जो अभी हमने ये cutlet बनाया है ये वाले cutlet डाल देंगे। ये देखिए एक एक करके इस तरह से डाल देंगे हम। एक साइड में हम कम से कम इसे चार से पाँच मिनट के लिए एक साइड इसे फ्राई होने देंगे, फिर हम इसे पलटी करके ले लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह ये एक साइड से चार से पाँच मिनट मैंने इसे अच्छे से एक साइड पकने के बाद में मैंने इसे फिर पलटी करके ले ली हूँ। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके बना के देखिएगा, माशाल्लाह बहुत ही बढ़िया लगता है। आपको यकीन ही नहीं आएगा कि ये पोहे के cutlet है। अभी देखिए माशाल्लाह जब इस तरह का कलर आ जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए एक एक करके हम इस तरह से इसे निकाल लेंगे। आप इसे टमाटो केचप के साथ में खाइएगा, माशाल्लाह बहुत ही आपको बढ़िया लगेंगे ये। हर जिसके साथ में भी खाएंगे आप उसके साथ में आपको ये बहुत ही बढ़िया लगेंगे। मिलती हूँ अगले video में अगले रेसिपी के साथ में। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना और ये ज़रूर ट्राई करके।